त्रिकोण मिती अनुपात पता करना हमने देखा कि सभी 6 त्रिकोण मिती अनुपात एक दूसरे से सम्मन्दित है हम यह भी देख सकते हैं कि यदि कोई एक त्रिकोण मिती अनुपात ग्यात हो तो हमें उस कोण से बने किसी भी समकोण त्रिभुज की हर दो भुजाओं के अनुपात की जानकारी प्राप्त हो जाती है ऐसा हम पाइथा गोरस प्रमे के उप्योग से कर सकते हैं एक त्रिकोण मिती अनुपात से सभी शेश अनुपात मालूम कर सकते हैं उधारन एक त्रिभुज PQR एक समकोन त्रिभुज है जिसमें कोन Q समकोन है तथा कोन R बराबर थीटा हमें साइन थीटा बराबर तीन बटे पांच दिया है क्या इससे हम बाकी अनुपात ग्याद कर सकते हैं यहां एक त्रभूज PQR समकोंड त्रभूज के रूप में दिया है जिसमें Q समकोंड है और एक कोंड R थीटा के बराबर है इसमें एक त्रभूज मीती अनुपात साइन थीटा कमान दिया हुआ है तीन बटा पाँच और बागी त्रिकोंड मीती अनुपात हमें क्यात करना है इसके लिए हम क्या करें जैसे जो त्रिभूज हमको दिये है वो PQR एक समकोंड त्रिभूज है जिसमें हम त्रिभूज PQR में जान रहे हैं कि कोंड क्यू नब्बे अंसका है और कोंड आर इसका थीटा है इसमें हमको और दिया है कि साइन थीटा बराबर तीन बटा पाँच और सेश त्रिकोंड मीती अनुपात ग्याद करने है सेश त्रिकोंड मीती अनुपात का मतलब है cos theta, 10 theta, sec theta, cosec theta और cot theta तो एक अनुपात दिये होने पर सेश अन्य त्रकोण मिती अनुपात यदि हम ग्याद करना चाहते हैं तो हम कैसे ग्याद करें जबकि हमको एक समकोण त्रभुच दिया गया हो त्रभुच PQR में कोण theta के सामने की भुजा PQ सम्मुख भुजा है और QR भुजा आधार भुजा तथा PR भुजा को हम करन भुजा कहेंगे इस त्रभुच PQR में इनकी तीनों भुजाओं का नामकरन हमने कर लिया अब हम ये देखें कि sin theta को इन में से किन भुजाओं के अनुपात की रूप में हम लिखते हैं क्योंकि sin theta का ही अनुपात हमको पता है कि sin theta तीन भटा पाँच है तो हमें ये जानने की जरत होगी कि ये किन दो भुजाओं के अनुपात को प्रदसित कर रहा है तो हम ये जानते हैं कि sin theta सम्मुक भुजा और कर्ण भुजा का अनुपाद होता है इस आधार पर हम ये जान पाते हैं कि sin theta को हम यहां सम्मुक भुजा और कर्ण भुजा की रूप में लिखे हैं और यहां अत्रभुज में हम PQ और PR की रूप में उसे देख पा रहे हैं तो इसे हम लिख सकते हैं PQ बटा P R दिया है हमको sin θ बराबर 3 बटा 5 इसका आर्थ यह हुआ कि PQ बटा PR जो है वो 3 बटा 5 के बराबर हुआ यदि हम इसको इस रुप में लिखें sin θ बराबर 3X बटा 5X तो भी यह ठीक होगा क्योंकि 3 बटा 5 जो लिखा गया है उसमें 3 और 5 में जो अनुपात है वही अनुपात यहां पर 3X और 5X में है इस आधार पर हम यहां से लिख सकते हैं कि PQ जो है वो 3X के बराबर है और PR 5X के बराबर है यदि हम त्रिभुच PQR में देखें तो हमें PQ 3X पता हो गया PR 5X पता हो गया लेकिन QR हम नहीं जान पा रहे हैं तो QR जानना हमें जरूरी है कि यदि QR हम जान लें तो तीनों भुजाओं के मान हमें पता हो जाएंगे और हम यह जानते हैं कि त्रिकोण मिती अनुपात ग्याद करने के लिए समकोण त्रिभुच भुजाओं की माप का पता होना आवश्यक होता है तो यदि तीसरी भुजाओं माप हमको पता हो जाती है तो हम अन्य त्रिकोण मिती अनुपातों को भी ज्याद कर सकते हैं इसकी तीसरी भुजाओं ज्याद करने के लिए हमको इस त्रिभुज में पाइथा गुरस प्रमे लगाना पड़ेगा बड़ी भुजा का वर्ग दो अन्य छोटी भुजाओं के वर्गों के योखवल के बराबर होता है इसका अर्थ यहां बड़ी भुजा पी आर है इसको हम लिखेंगे पी आर का वर्ग बराबर पी क्यू का वर्ग धन क्यू आर का वर्ग PR हमें पता है PR है 5X तो 5X का वर्ग हो जाए गए बराबर PQ सम्मुख भुजा को बतला रहा है और सम्मुख भुजा है 3X तो 3X का वर्ग और QR हमको ग्याद करना है तो यहां हम QR वर्ग लिखेंगे यह ग्याद करना है और यह चीजें हम यदि इधर पक्षांतरित करते हैं तो QR का मान हम ग्याद कर सकते हैं तो इसको हम लिख सकते हैं 5X का वर्ग है इसका मतलब 5 का वर्ग करेंगे अर्थात 5 का गुणा 5 करेंगे तो मिलेगा हमको 25 और यह एक्स का वर्ग करेंगे एक्स का वर्ग अभी पक्छांतरित करने के पहले हम इसको कोष्टक को सारल कर रहा है तीन का वर्ग करेंगे तो यह नौ एक्स का वर्ग करेंगे एक्स का वर्ग धन क्यू आर का वर्ग 9x वर्ग को हम बाई और ले आते हैं पक्छांतरित करके तो 25x का वर्ग रिन 9x का वर्ग बराबर qr का वर्ग 25 में से 9 घटा लेते हैं तो यह हुआ 16x का वर्ग हमने 25x का वर्ग रिन 9x वर्ग का हल प्राप्त किया 16x का वर्ग क्योंकि x वर्ग दोनों में कामन हो जाएगा और 25 में से 9 घटा आया तो 16 आ जाएगा qr का वर्ग यहां हम qr चाहते हैं और यहां qr का वर्ग दिया हुआ है तो कैसे ग्यात करें इसको तो यदि हम दोनों पक्षों का वर्गमूल यदि हम ले लेते हैं तो दोनों पक्षों का वर्गमूल लेने पर इसको ऐसे हम लिख सकेंगे 16X का वर्ग इसका वर्गमूल बराबर QR वर्ग इसका वर्गमूल 16 का वर्गमूल 4 हो जाएगा एक्स वर्ग का वर्ग मूल एक्स और क्यू आर का वर्ग है उसका वर्ग मूल लेंगे तो हमको मिलेगा क्यू आर इस प्रकार क्यू आर बराबर हमको मिलता है चार एक्स जो कि इसकी तीसरी भूजा आधार भूजा को प्रदर्सित करता है अब इस समकोन तरभुज में हमको तीनो भुजाओं की माप पता है और इससे हम अन्य तरभुज में अनुपातों को अब ग्याद कर सकते हैं इस प्रकार हमने दिये गए तरभुज PQR की तीनो भुजाओं ग्याद कर ली है हम इसे इस चित्र में प्रदर्शित करते हैं PQ सम्मुक भुजा 3X आधार भुजा 4X और कर्ण भुजा 5X है अब इसकी साहता से हम सेस्त्रिकोण मिती अनुपात ग्याद कर सकते हैं हम जानते हैं कि कास थीटा आधार भुजा और कर्ण भुजा का अनुपात होता है तो ये आधार भूजा बटा कर्ण भूजा इसके मान हम यहाँ चित्र से देखेंगे तो आधार भूजा है 4X और कर्ण भूजा है 5X इसको हम लिख सकते हैं सरवन पात करके 4 बटा 5 10 थीटा बराबर होता है सम्मुख भूजा बटा आधार भूजा तो इसे हम लिखें सम्मुख भूजा बटा आधार भूजा इसको भी हम चित्र से देख सकते हैं इनके मान और इनके मान यहाँ पर हम अब लिख देते हैं सम्मुक भुजा 3X है आधार भुजा 4X है और सरल करने पर इसका सरल अनुपाद जो होगा वो 3 बटा 4 हो जाएगा सेख थीटा ये होता है कास थीटा का व्युत्करम कास थीटा को हमने लिखा है आधार भुजा बटा कर्ण भुजा तो सेख थीटा को हम लिख लेते हैं कर्ण भुजा बटा आधार भुजा और फिर हम इनके मान चित्र से देख सकते हैं कर्ण भुजा है 5X आधार भुजा है 4X और इनका सरल अनुपाद फिर हो जाएगा 5 बटा 4 कॉसेख थीटा यह होता है साइन थीटा का व्युदक्रम और साइन थीटा हमने देखा था सम्मुख भुजा और कर्ण भुजा का अनुपाद था तो इसको हम उसके व्युदक्रम के तावर पे लिखेंगे तो कर्ण भुजा बटा सम्मुख भुजा फिर इसे हम हम चित्र से देख सकते हैं कि इस कर्ण भुजा का मान है पांच एक्स और सम्मुख भुजा का मान है तीन एक्स सररण पात होगा इसका पांच बटा तीन इसी प्रकार कॉट थीटा टेम थीटा का व्युतकरम होता है तेम थीटा हमने लिखा है सम्मुख भुजा बटा आधार भुजा तो काट थीटा हो जाएगा आधार भुजा बटा सम्मुख भुजा आधार भुजा है चार एक्स और सम्मुख भुजा है तीन एक्स इस प्रकार इसका सरण पात हुआ चार बटा थीन अब आप देख सक रहा हैं कि हम ने 5 त्रिकोनमिती अनुपात भी ग्याद कर लिए इस प्रकार से एक त्रिकोनमिती अनुपात दिये होने पर हम अन्य त्रिकोनमिती अनुपातों को ग्याद कर सकते हैं